और वही हो रहा है जो बड़े अरसे से हम आपको बताते चले आ रहे हैं।
बदले ना गए, बदले ना गए हमसे तो हालात अभी तक, करते ही रहे लोग सवालात अभी तक।
हम कोशिश करेंगे ना, हम उन्हें मुसलमान करने की कोशिश करेंगे ताकि वो हमारे मुताबिक ज़िंदगी अपनी अपनाएं।
लेकिन अब इतना बड़ा फैसला इंग्लैंड से आ गया है और मोमनों को बड़ी तन बदन में आग लग गई है।
इंडिया की इकॉनमी पाकिस्तान से डाउन है?
बिल्कुल डाउन है।
ये आपको किसने कह दिया?
आप वहाँ पर देख लें, वहाँ पर गुर्बत ज़्यादा है बेशक।
अच्छा, गुर्बत ज़्यादा होने से किसी मुल्क की इकॉनमी डाउन हो जाती है?
ज़ाहिर बात है, जब आपके पास रोजगार नहीं होगा तो इकॉनमी डाउन नहीं होगी।
में ऐसा जहर डाल के दे दो कि हम लोग मर जाए, हमारी जान छूट जाए जिंदगी से। रोटी तक छीन ली इन बगैरतों ने।
बाबरा शरीफ, नवाज शरीफ, फलाना शरीफ, शरीफ ही शरीफ आ रहे हैं।
हिंदुओं को जब इंडियंस बाहर जाते हैं तो उनको ये नहीं होता कि हमने जी यहाँ पर आके भगवा का झंडा लहराना है। वो ये नहीं कहते कि हाँ जी हमने गाय हराम करवा देनी है सबको, गोरों को ऊपर भी हमने तंग करना है उनको कि तुम गाय नहीं खा सकते। उनको उससे कोई गर्ज नहीं होता, वो अपनी ज़िंदगियों को बेहतर करने आते हैं।
हिंदू है तो अगर वो भी मुसलमान अगर हो जाएं हिंदू के सारे के सारे, तो फिर ये ताल्लुकात ऑटोमेटिक सही हो जाएंगे।
सर, आ, उनके साथ अगर हमने ट्रेड करनी है, ताल्लुकात बेहतर करनी है, तो ये ज़रूरी तो नहीं है हम उनको कहें कि आप मुसलमान हो जाएं। हम किसी को जबरन मुसलमान तो नहीं कर सकते।
कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड है आ, उनको कोई गर्ज नहीं है, कोई परवाह नहीं है, और वो समझते हैं कि पाकिस्तान जो है वो अननेसेसरीली इसको खींच रहा है और कोई रास्ता जो है वो तलाश करने की वो वो, वो भी कोशिश नहीं करते।
इंडिया दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत है, अब वो तीसरी बनने जा रहा है, तो इकॉनमी मईशत को ही कहते हैं ना।
इसकी आप वो, वो, वो आबादी भी तो देखें ना कितनी ज़्यादा, पाकिस्तान से चार गुना।
नहीं यार, इस्लामिज्म में कोई ऐसी बात तो नहीं है। देखिए हमारे पे जुल्म हो रहा है, देखिए ये लोग ना हमारे साथ बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, तुम्हारे साथ ही क्यों कर रहे हैं? ये जब तक अपने गिरेबान में नहीं झांकेंगे।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तानी जहां कहीं पर भी जाते हैं अपनी हरकतों की वजह से हर जगह पर जलील होते रहते हैं। अब UK की तरफ से एक खबर आ रही है कि उसने जो है ना पाकिस्तान सहित जो है ना दो तीन और देश हैं जहाँ से जो भड़काऊ बयानबाजी करते हैं, जो कट्टरपंथी लोग हैं, उनके UK में प्रवेश पर जो है ना आने वाले समय में बहुत जल्द जो है ना UK वहाँ पर रोक लगाने वाला है। UK का कहना है कि ये लोग यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर भी ऐसे ही भड़काऊ बयानबाजी करते हैं जिससे माहौल ख़राब होता है, तो उसी को कंट्रोल करने के लिए UK ये bada action लेने वाला है और इसका असर पाकिस्तान पर साफ देखने को मिलेगा। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
लेकिन अब इतना बड़ा फैसला इंग्लैंड से आ गया है और मोमनों को बड़ी तन बदन में आग लग गई है कि मुझे तो वही लगता है वो जो मुहावरा है, कुत्ते की दुम जो है वो टेढ़ी की टेढ़ी रहती है, वो सीधी नहीं होती। और जो हमारे कुछ मोमिनीज ऐसे हैं, बल्कि कुछ क्या इसके अंदर सारे ही आ जाते हैं, हमारे लिपस्टिक मोमिनीज भी हैं, शायद हमारे कुछ उलमा ऐसे हों जो इन बातों के को हाईलाइट करें कि एक ही कौम है पूरी दुनिया में, एक कौम है। कोई हिंदुओं, बुद्धिस्टों।
किसी से किसी को प्रॉब्लम नहीं है। अगर जब आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस आते हैं तो वो एक कौम है, और जब दूसरे सिविलाइजेशनल इश्यूज आते हैं औरों के साथ वो एक और कौम है। चलो उसके ऊपर बात नहीं करते, वो फिर ज़्यादा सख्त हो जाती है ये बात, वो मेरा मसला नहीं, वो मेरी लड़ाई नहीं है। तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो जैसा कि आपको बताया कि इस वक्त पूरी दुनिया में मोमनों के खिलाफ सख्ती होती जा रही है, क्योंकि इनकी हरकतें ऐसी हैं, कारनामे ऐसे हैं, जिधर जाते हैं एक तो वहाँ पे बेड़ा गर्क कर देते हैं। बर्मिंघम में आपको पता है सबसे परसेंटेज के हिसाब से पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा रहते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे इतने वजीफे खाते हैं, काम कुम करने की इनको आदत नहीं होती, और अगर काम करते भी हैं तो अंडर द टेबल काम करते हैं, वहाँ से फिर उनसे उनकी वजीफे खाते हैं, जो उनके बेनिफिट्स होते हैं उसको खाते हैं। तो बर्मिंघम जो है बैंक करप्ट हो गई है वजीफे दे दे के इनको। हमने देखा है बड़ी दफ़ा वो स्टैट्स भी आपको दिखाए हैं, सबसे ऊपर हाउस होल्ड की जो इनकम है वो इंडियंस की है, सबसे नीचे जो है वो पाकिस्तानियों की, और सेकंड लास्ट जो है बंगालियों की। इंडियन जो है गोरों से भी ज्यादा पर कैपिटा ऑन एवरेज उनकी फैमिली, इंडियन फैमिली जो है वो पैसा कमाती है इंग्लैंड में। यही हाल उनका अमेरिका में भी है, हर जगह पे है। तो इससे पता चलता है कि उनकी कल्चरल ब्रॉटअप क्या हुई हुई है। हिंदुओं को जब इंडियंस बाहर जाते हैं तो उनको ये नहीं होता कि हमने जी यहाँ पर आके भगवा का झंडा लहराना है, वो ये नहीं कहते कि हाँ जी हमने गाय हराम करवा देनी है सबको, गोरों को ऊपर भी हमने तंग करना है उनको कि तुम गाय नहीं खा सकते, उनको उससे कोई गर्ज नहीं होता, वो अपनी जिंदगियों को बेहतर करने आते हैं। ये डिस्टिंक्शन करना बड़ा जरूरी है। मोमिनीन शरिया फॉर UK के नारे मारते हैं। ऋषि सुनक ने अभी डायरेक्टिव दिया कि हमारे मुल्क में जो एक्सट्रीमिज्म है अब तो बहुत ही हद से ज्यादा बढ़ गई है, तो अब हमने जो हेट प्रीचर्स हैं, ये जो नफरत फैलाने वाले जो मोमिनीज मौलवी आते हैं, इनको हमने दाखिला बंद करना। अब नाउ इसकी एप्लीकेशन कैसी होगी, इसको कैसे किया जाएगा, ये अब करना मुश्किल है। जैसे आपको याद होगा कि जाकिर नाइक जो कहता था अगर नाइन इलेवन जो हुआ, अगर वो दहशतगर्दी है तो मैं इस तरह की दहशतगर्दी रोज करना चाहूंगा, तो उसकी वजह से फिर उसको इंग्लैंड के ऊपर बैन लग गया। तो इस तरह के बहुत सारे ये मौलवी हैं जो इस तरह की बातें करते हैं, खुल के यहूदियों के खिलाफ बातें करते हैं, वेस्ट के खिलाफ बातें करते हैं, उनकी हुकूमतों के खिलाफ, उनकी सिविलाइजेशनल इंटेग्रिटी के ऊपर बातें करते हैं। अब ये उसका नतीजा हमने देख लिया। पहले उन्होंने इनको फ्रीडम ऑफ स्पीच दी हुई थी कि चलो बोल रहे हैं बोली जाए, इनका नंबर कम है, क्या होगा, कुछ नहीं होगा। लेकिन अब हमें उसका रिजल्ट नजर आने लग गया। इन्होंने अपनी आवाम को, चलो पाकिस्तान के अंदर सिया-, सियालकोट में, सरगोधा में, लाहौर में कोई ये पागल मजहबी जुनूनी लोग बैठे हों तो चलो उनको किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो लोग इधर से इमिग्रेंट उधर जाते हैं और फिर वहां पे जाके बच्चे पैदा करते हैं, उनके भी बेड़े गर्क हैं। वो गोरों के मुल्कों में पैदा हो के भी उनके दिमाग आगे नहीं जाते, तो वो भी वहां पे इसी तरह की बातें करते हैं। देख लो ये जितने ऑनलाइन आपको मिलेंगे डिली डुली हुसैन वगैरह जिस तरह के लोग होंगे, वो हालुकत उनको और कोई ख्वाब ही नहीं आता इसके अलावा के UK में हम शरीयत ले आएंगे, इसके अलावा उनको कुछ, कुछ है ही नहीं उनके पास। और ये शु-, इंग्लैंड में चूंकि जो सबसे ज्यादा डोमिनेंट मोमनों की फौज है वो पाकिस्तानी है, इंग्लैंड में सबसे ज्यादा जो मुसलमान है वो पाकिस्तानी निसाद के हैं, इसीलिए जो हमने इंग्लैंड में खराबियां देखी हैं वो हमारे पाकिस्तानियों की, वो जाहिर बात है वो फिर कल्चर जो है वो पाकिस्तान का उसके साथ मिक्स हो जाता है। चौदह अगस्त को पाकिस्तान जिंदाबाद के लंदन में नारे लगा रहे होते हैं, इतना तुम्हें पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान पसंद है, पाकिस्तान में जाके क्यों नहीं रहते, रहना इधर है, नारे पाकिस्तान, पागल बेवकूफ जाहिल डफर लोग हैं ये।
मैं उसे खुद उसी अस-, अपनी नज़र से नहीं देखूंगा, क्योंकि ये मेरे, मैं समझूंगा ये मेरे से घटिया है। लेकिन कहने का मतलब है कि हम कोशिश करेंगे ना, हम उन्हें मुसलमान करने की कोशिश करेंगे ताकि वो हमारे मुताबिक ज़िंदगी अपनी अपनाएं और उनको पता हो कि मुसलमान के क्या हकूक़ हैं, उनको हम कैसे ट्रीट करें। इससे क्या फ़ायदा हुआ, एक तो वो हमारे इस्लामी भाई बन गया।
अच्छा, सिर्फ ये उनको मुसलमान करने के लिए ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, हर लिहाज से आप कह रहे हैं?
हाँ, हर लिहाज से, मुआशी लिहाज से भी।
नहीं, हम चाइना को मुसलमान क्यों नहीं करते, पहले मुझे ये बताएं ना।
वो
हिमालय से ऊंची दोस्ती है ना, ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, उनको हम मुसलमान करने का क्यों नहीं सोचते? क्यों डॉलर आना बंद हो, बंद हो जाएंगे?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसी बात यह है कि अगर
हिंदू है तो अगर वो भी मुसलमान अगर हो जाएं हिंदू के सारे के सारे, तो फिर ये ताल्लुकात ऑटोमेटिक सही हो जाएंगे।
सॉरी टू से, आप, आप ये जो, जो, जो है ना इंडिया, उसके बांग्लादेश के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ और, अ, श्रीलंका के साथ इतने अच्छे ताल्लुकात न-, नहीं है।
अभी आप रिसेंटली, इसका मतलब है कि वो स्कूल भी नहीं जा पाते होंगे फिर, है ना?
इसलिए हाँ, नहीं जा पा रहे वो।
नहीं जाते वहाँ के मुसलमान, आय हाय हाय, इतना जुल्म कि भारतीय मुसलमान ना तो स्कूल जा पा रहे, मस्जिदें चले जाते हैं वो।
नहीं, वहाँ भी नहीं जा सकते, बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ उनका।
अच्छा, घर में तो नमाज पढ़ सकते होंगे कि नहीं?
घर में मुझे लगता है वो, मुझे लगता है वो घर पे भी शायद ज़्यादा महफूज नहीं है।
या वहां पर भी इंडियन आर्मी है? अच्छा, घर पे भी, घर पे भी एक एक आर्मी उनकी बैठी होगी वहां पर, एक एक फौजी।
हाँ, हो सकता है।
अच्छा, आपस में फोन पर बात कर सकते हैं, ये सहूलत है उनको?
हम्म, मुझे लगता है कि शायद ये भी नहीं है।
ये भी नहीं है, यानी मुसलमानों को उन्होंने यरगमाल बनाया हुआ, आप ये कह रही हो।
हाँ, मुझे लगता है। हम्म, बहुत ज़्यादा मुश्किल है उनके लिए।
अच्छा, तो वो जो चेहरे हमें उनकी बड़ी, अब मुझे बताएं, उनके लिए नफरत नहीं है, उनके लिए तो बिल्कुल नफरत नहीं है भाई, पाक चीन दोस्ती बेमिसाल।
क्योंकि वो हमें फ़ायदा देते हैं ना, जैसे भी हम मुसलमान हैं ना फ़र्ज़ करें, लेकिन हक बनता है कि मैं एक बात है कि हमें हमें ज़रूरत है इस चीज़ की। एक मैं एक बंदे के साथ अच्छा तल्लुक बनाऊंगा ना।
ये, ये ना ना कहें कि हम लोग मुसलमान, मुसलमानों के बड़े सगे हैं। जब देखें उन्होंने एक हमारे साथ हरकत की है, मुसलमानों के खिलाफ अगेंस्ट हरकत है ना, मस्जिदें तोड़ना कोई हमारे हक में तो नहीं है ना, उसके बावजूद हम कह रहे हैं वो दोस्त है, हमें फायदा पहुंचाते हैं।
बिल्कुल
इसका मतलब ये हुआ कि हम मुसलमानों के सगे नहीं हैं।
एक अल्लाह के अल्लाह के नबी की हदीस है, गैर मुस्लिम आपका कभी दोस्त नहीं हो सकता है।
यहाँ से ये बात क्लियर हो गई।
तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने देखा है, जो, जो कट्टरपंथी लोग हैं, जो भड़काऊ बयानबाजी करते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि UK की जो गवर्नमेंट है अ, उसको पता है कि उन्होंने ये पाकिस्तानियों को अफ़गानिस्तान से और भी कई सारे देश है जहाँ से जो भड़काऊ बयानबाजी करते हैं, उन लोगों को उन्होंने पनाह दी और आज वो जो उन्हीं के ख़िलाफ़ जो है ना वो एक तरीके से बयानबाजी वहाँ पर भाषण देते रहते हैं। तो अब इन सबको कंट्रोल करने के लिए UK जो है ना धीरे धीरे एक्शन ले रहा है। और अभी हाल ही में खबर आई है कि जो ये जो लोग हैं जो इस तरीके की बयानबाजी करते हैं, इनके प्रवेश पर ही रोक लगा दी जाएगी कि ये कभी UK के अंदर प्रवेश ही ना कर सके। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।